हेलो एवरीवन, मैं डी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज की इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा छः और सात की जो हिंदी की कार्य पुस्तिका है उसका आकलन नंबर 18। चलिए स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक गाँव में एक किसान रहता था। वह फसल की सिंचाई के लिए कुआँ खोदना चाहता था एवं एक दिन उसने कुआँ खोदना शुरू किया। कुछ फीट तक खोदने पर भी जब उसे पानी नहीं दिखाई दिया तो वह निराश हो गया। फिर उसने दूसरी जगह खोदना शुरू किया पर पानी कहीं पर भी नहीं, नहीं निकला। इस तरह कई जगह पर उसने खुदाई की परंतु उसे पानी नसीब नहीं हुआ। फिर वह बहुत दुखी और निराश होकर घर लौट आया। अगले दिन उसने सारी बात एक बुजुर्ग व्यक्ति को बताई। उस व्यक्ति ने उसे समझाते हुए कहा, बेटा तुमने पाँच अलग अलग जगह पर छः सात फुट के गड्ढे खोदे और फिर भी तुम्हें कुछ हाथ नहीं लगा। यदि तुम अलग अलग जगह खुदाई करने के बजाय एक ही स्थान पर इतना खोदते तो तुम्हें पानी अवश्य ही मिल जाता। तुमने धैर्य से काम नहीं लिया और थोड़ी देर में परेशान होकर अपना निर्णय बदल लिया। अब तुम एकाग्रचित मन से एक ही जगह पर गड्ढा खोदना और जब तक पानी दिखाई नहीं दे तब तक खोदना जारी रखना, तुम्हें सफलता जरूर मिलेगी। उस दिन किसान ने दृढ़ निश्चय करते हुए एक बार फिर से खुदाई शुरू कर दी। वह निरंतर अपने काम में लगा रहा और लगभग 25-30 फुट की खुदाई हो जाने पर पानी निकल आया। यह देखकर किसान बहुत खुश हुआ और मन ही मन उस व्यक्ति को धन्यवाद करने लगा। प्रश्नों के उत्तर हम देंगे इसके। किसान कुआँ खोदने चाहता था फसल की सिंचाई हेतु, फसल की सिंचाई हेतु, तो इसका आंसर हो जाएगा फसल की सिंचाई हेतु। पानी निकल आया, पानी निकल आया छः सात फीट अलग अलग जगह खोदने पर, 25-30 फीट एक जगह खोदने पर, तो 25-30 फीट एक जगह खोदने पर। नेक्स्ट है तीस थर्ड क्वेश्चन, किसान जब निराश हुआ, किसान कब निराश हुआ? जब कुछ फीट तक खोदने पर भी उस जब उसे पानी आ, नहीं दिखाई दिया। जब कुछ फीट तक खोदने पर भी उसे पानी नहीं दिखाई दिया तो किसान क्या हो गया? निराश हो गया। तो आंसर हो जाएगा जब कुछ फीट तक खोदने पर भी उसे पानी नहीं दिखाई दिया। नेक्स्ट है, अलग अलग जगह छः सात फुट खोदने पर भी पानी नहीं मिला, क्यों? क्योंकि अलग अलग जगह छः सात फुट खोदने की जगह वह उसने खोदने की जगह वह उसने एक ही जगह नहीं खोदा। एक ही जगह खोदने पर क्या होता? पानी निकल आता। यहाँ पे हम लिख सकते हैं एक ही जगह खोदने पर पानी निकल आता।
नेक्स्ट, हमें सफलता कब प्राप्त होती है? जब हम एक ही कार्य को मेहनत से बार बार करने पर हमें सफलता प्राप्त होगी। कि जब हम किसी एक ही कार्य को बार बार हम करेंगे और मेहनत के साथ हम करेंगे तो कार्य पूरा होगा। जब एक ही कार्य को मेहनत से बार बार करने पर हमें सफलता प्राप्त होगी। नेक्स्ट है सिक्स नंबर, क्या परिवार में बुजुर्ग व्यक्तियों से सलाह लेना लाभदायक है? क्यों? हाँ, परिवार में बुजुर्गों से सलाह लेना लाभदायक होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट एंड लास्ट है इसका, इस गद्यांश से आपको क्या सीख मिली? इस गद्यांश से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कार्य को बार बार करने का प्रयास कर करना चाहिए।